टमाटर का इस्तेमाल खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है यह तवचा और से दोनों के लिए बहुत फाइदे मंद है टमाटर में मौझूद तव तवचा को निखारने का काम करते हैं अगर आप ग्लोइंग स्कीन पाना चाते हैं तो टमाटर का इस्तेमाल करें आज हम आपको सबसे आसान और सस्ता तरीका बताने जा रहे हैं जिसे अपना कर आप कुछी समय में गोरी रंगर पा सकते हैं सबसे पहले टमाटर को बीच में से काट लें अब आधा करे हुए टमाटर पर हल्दी लगाएं इसके बार इसे अपने चेहरे पर लगाएं और हलके हाथों से रगड़ें दो मिन्ट बार पानी से धोलें दिन में दो बार इस नुस्के को अपनाने से जल्दी चेहरे का रंग गोरा होगा टमाटर में लाई को पिन पाया जाता है जो तवचा के कालेपन को दूर कर चेहरे को गोरा बनाता है टमाटर का नियमित इस्तेमाल करने से तवचा की सतय से मरित कोशिकाएं दूर हो जाती हैं जिससे तवचा पर चमक पैरा होती है यदि आप अपने चहेरे को प्राकितिक रूप से गोरा बनाना चाहते हैं तो एक टमाटर को मसल कर इसमें दो चम्मच निम्बू का रस मिलाएं और इस पेश्ट को चहेरे और गर्दन पर अच्छी तरह लगाएं बीस मिन्ट बाद ठंडे पानी से चहेरा साफ कर लें प्रति दिन यह घरेलू नुस्का आजमाने से आपकी तवचा गोरी हो जाएगी चहेरे पर निखार लाने के लिए हल्दी एक बड़िया घरेलू उपाई है हल्दी तवचा को टोन करती है और तवचा को उजवल बनाती है यह तवचा के लचीले पन को बेतर बनाता है और मुक्तुक कनों से शतिगरस्थ होने वाली तवचा की कुशकाओं का भी बचाव करता है एक चम्मच हल्दी में तीन चम्मच निम्भू का रस मिला कर पेश्ट त्यार कर लें और इसे चेहरे पर लगा कर सूखन दें और पंदरा मिन्ट बाद चेहरे को ताजे पानी से धो लें हफते में दो तीन बार यहापर करिया दो राएं आपका चेहरा गोरा हो जाएगा